हेलो एवरीवन, तो फिर से आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल simplepaper पे। तो चलिए बता देते हैं अब कौन सी सीरीज़ आपके लिए स्टार्ट हो रही है। देखिए नए नए दिन हम नए नए सीरीज़ आपके लिए लेके आते हैं और इन सारे सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे। बस आप अपना प्यार हमारे तक ऐसे ही बनाए रखिए और थोड़ा प्यार को ज़्यादा भी कीजिए। तो ये जो सीरीज़ है ये है वीकली CURRENT AFFAIRS। वीक में हम आपके लिए CURRENT AFFAIRS लाएँगे वन लाइनर बेस्ड, मतलब एक लाइनर पे आपको समझा देंगे जो आपको बहुत हेल्पफुल रहेगा। और आगे भी हम कोशिश करेंगे कि हम ऑप्शन बेस्ड CURRENT AFFAIRS आपके लिए लाएँ। तो ये जो वीकली CURRENT AFFAIRS है वो स्टार्ट हो रहा है जून 2020 में, जो कि बेस्ड है हिंदू और पीआईबी के न्यूज़ पे, जो कि बहुत ही हेल्पफुल है किसी भी कॉम्पिटिटिव exam के लिए। अगर आप वन लाइनर ये पढ़ के जाते हो तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल मिलने वाला है आपके रिगार्डिंग आपके CURRENT AFFAIRS क्वेश्चंस पे या जीएस क्वेश्चंस पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं हम अपने सबसे पहले क्वेश्चंस को। तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। पहला number, World Food Safety Day celebrated on seventh June to draw global attention to the consequences of contaminated food and water to the health under the theme food safety everyone business. World Food Safety Day पहली बात तो बनाया जाता है सेवेंथ जून को, इसलिए क्योंकि खाना उगाने तक, अनाज उगता है उगाने तक जो हम जो लोग होते हैं उनके पेट में जाने तक एक न्यूट्रिशनल फूड मिलना चाहिए, एक ऐसा खाना मिलना चाहिए जो पूरे न्यूट्रिशन को कवर कर सके, ठीक है, खाना और पानी दोनों। दूसरा इस बार थीम क्या था इस बार का कि फूड सेफ्टी एवरीवन बिजनेस, हर इंसान का ये दायित्व है, रिस्पॉन्सिबिलिटी कि फूड सेफ्टी तरीका से लोगों के पास पहुँचे, क्योंकि फूड जब खेत में उगता है और उसमें से जो ट्रा-, मतलब ट्रांसपोर्ट के थ्रू या लोगों के पास जब आता है तो उसका न्यूट्रिशन पूरा वैसा हो कि लोगों को वो मिले। और एक और चीज़ मैं कहती हूँ कि फूड को कभी भी वेस्ट मत कीजिए। अगर आपके पास लगता है कि ज़्यादा फूड हो गया है या ज़्यादा खाना बच जाता है, कभी कभार होता है कि ज़्यादा बन जाता है, तो प्लीज़ हो सके तो उसको अच्छे से ही आप किसी इंसान को दीजिए। अगर आपको इंसान नहीं मिल रहा आसपास, क्योंकि कोरोना वायरस है तो डर भी लग रहा है देने में किसी को, तो आप किसी जानवर को दे दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट प्लीज़ उसको वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि फूड की कीमत बहुत होती है। क्योंकि ऑब्वियसली आप बिना simplepaper के ज़िंदा रह सकते हो, बिना खाने के ज़िंदा नहीं रह सकते। ओके, चलिए नंबर टू देख लेते हैं। Pharmacopoeia commissions for Indian medicine homeopathy. Pharmacopoeia और commissions for Indian medicine homeopathy अगर पूछेगा ये ऑटोनॉमस बॉडी और किस मिनिस्ट्री के अंदर है, तो मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर है, जिसको स्टैब्लिश किया गया था 2010 में। मिनिस्ट्री ऑफ आयुष बताइएगा, जो मिनिस्ट्री ऑफ पूछ सकता है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के कौन कौन से अंदर है, या वो पूछ सकता है कि P C I M N H का फुल फॉर्म क्या है, ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ दे देगा, मिनिस्ट्री ऑफ साइंस दे देगा, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ केयर दे देगा, मेडिसिन दे देगा, पर याद रखिएगा मिनिस्ट्री ऑफ आयुष के अंदर है। आयुष का फुल फॉर्म जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा।
चलिए थर्ड देखते हैं। The union cabinet has given its approval to the rename Kolkata port. Kolkata port का यूनियन कैबिनेट ने अप्रूवल दे दिया, इसका नाम चेंज कर सकते हैं तो इसका नाम पड़ेगा श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट। याद रखिएगा कोलकाता वाले लोग ध्यान से याद रखो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट देखते हैं point number four. The union cabinet has given his approval for signing the MOU between the government of India and Bhutan on cooperation in the area of environment. Union cabinet ने अप्रूवल दिया है कि एमओयू साइन हुआ है भारत और भूटान के बीच में कि वो इन्वायरमेंट पे ध्यान देंगे, कोऑपरेशन करके इन्वायरमेंट को अच्छा रखेंगे। भूटान का काफ़ी सहयोग है इन्वायरमेंट पे, काफ़ी वो लोग अवेयरनेस और काफ़ी वो इंकरेज करते हैं इन्वायरमेंट को। तो इंडिया और भूटान के बीच में एक एमओयू साइन हुआ है कि वो इन्वायरमेंट से रिलेटेड मतलब इन्वायरमेंट को अच्छा करेंगे। देखिए कोरोना वायरस में इतना तो हमें पता चल गया है कि इन्वायरमेंट में बहुत अच्छा सुधार ला सकता है। जो सरकार गंगा को साफ़ करने के लिए इतने पैसे खर्च कर दी, जो साफ़ नहीं हुआ वो एक कोरोना वायरस के कारण साफ़ हो गया। तो ये हमें पता होना चाहिए कि इन्वायरमेंट है तो हम हैं, हमारे होने से इन्वायरमेंट है ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो प्लीज़ इन्वायरमेंट को अच्छे से रखिए और हो सके से कम से कम एक पौधा तो ज़रूर लगाइए, एक महीने में या दो महीने या छः महीने में लगा लीजिए, पर लगाइए ज़रूर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जो कि नंबर फाइव है। Union government had launch, union union government ने लॉन्च किया एक स्कीम, उस स्कीम का नाम है स्वदेश। स्वदेश का फुल फॉर्म क्या है, पहले क्या होता है ये जान लीजिए, skill worker arrival database for employment support, ठीक है। ये इसका फुल फॉर्म है। दूसरा ये इसलिए लागू किया है कि बहुत सारे लोग जो भारत में आए, रिटर्निंग सिटीजन जो मतलब बाहर चले गए थे किसी काम से, अब ये जो भारत में आए हैं तो उनका जो स्किल है उसको मैप करके उस हिसाब से उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाए, अपॉर्चुनिटी दिया जाए। और ये किस मिशन के अंदर हुआ है, तो वंदे भारत मिशन के अंदर हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर सिक्स है। The World Bank release global economic prospect June 2020 report. World Bank जो है वो रिलीज करता है ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट। ये जो होते हैं, ये जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं जो रिपोर्ट रिलीज करते हैं, इसे बहुत सारा बाहर क्वेश्चंस यूपीएससी में पूछा जा, जा चुका है और पूछा जाएगा भी। तो ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट कौन रिलीज करता है, तो याद रखिएगा वर्ल्ड बैंक। आप मुझे बताइएगा कमेंट सेशन में कि वर्ल्ड बैंक स्टैब्लिश कब हुआ था और कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो भी आपको वर्ल्ड बैंक के बारे में पता है प्लीज कमेंट सेशन में लिखिए। देखिए कमेंट में लिखने से क्या होता है, जो मैं आपसे क्वेश्चन पूछती हूँ आप खोजते हो, जब खोजते हो तो कई नई नई चीज़ें आप सीखते हो। और एक दूसरे का जब मान लो कि आप चार पांच बच्चे हो या दस बच्चे हो, जब आपने उसमें लिखा तो बहुत सारे लोग होते हैं जिनको वो चीज़ नहीं पता था, वो उनको ही पता चल जाता है। तो इस तरह आप एक दूसरे अपनी नॉलेज को शेयर करते हो और शेयरिंग करने से नॉलेज को नॉलेज बढ़ता है, कम नहीं होता है, ये याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं जो कि नंबर सेवन है। एन एग्रीमेंट बिटवीन, एक एग्रीमेंट बना है चाइना एंड पाकिस्तान के बीच में कि वो एक प्रोजेक्ट बना रहे हैं जिस प्रोजेक्ट नाम है Kohla hydro electric power project. और ये प्रोजेक्ट बन कहाँ रहा है, सीपीईसी मतलब चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में, या हम ये बोले कि पीओके में। तो याद रखिएगा कौन बना रहा है, चाइना एंड पाकिस्तान, और कौन सा प्रोजेक्ट है, Kohla hydro electric power project.
नेक्स्ट नंबर एट इससे ही जुड़ा हुआ है कि प्रोजेक्ट बिल्ड कहाँ हो रहा है, तो ये बिल्ड हो रहा है झेलम रिवर पे। आप मुझे बताइए कि झेलम जो है वो किसकी ट्रिब्यूटरी है, कौन सी ऐसी रिवर है जिसकी ट्रिब्यूटरी झेलम है। नेक्स्ट नंबर नाइन में चलते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अडॉप्ट किया एक नया ट्विन समिट जो कहाँ पे होगा, जनवरी 2021 में होगा, और ये इसका कहाँ पे होगा, डेवॉस में, याद रखिएगा डेवॉस में। Number ten, union HRD minister और ministry of housing and urban affairs Shri Hardeep Singh Puri ने ज्वाइंटली इन दोनों मिनिस्टर ने मिलकर लॉन्च किया ट्यूलिप। ट्यूलिप का फुल फॉर्म क्या है, the urban learning internship programme. TULIP है क्या, इस स्कीम से क्या फायदा होगा, आप मुझे लिख के बताइए कमेंट सेक्शन के इस स्कीम में है क्या, सरकार इस स्कीम से क्या दे रही है, ठीक है। तो ये आज आपका टेन CURRENT AFFAIRS है वीकली, ऐसे हम सीरीज लाते रहेंगे। एक होमवर्क मैं आपको दे रही हूँ, हर वीकली आपको दिया जाएगा, तो देखिए आपको होमवर्क क्या है। Should India be renamed as Bharat only, क्या इंडिया का जो नाम वापस नाम भारत ही होना चाहिए? अगर आपको लगता है हाँ तो आप रीज़न दीजिए, एक्सप्लेन कीजिए, और आपको अगर आपके अगेंस्ट है कि नहीं नहीं होना चाहिए तो उसका भी रीज़न दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी एग्जाम आप देते हो, सिविल सर्विस एग्जामिनेशन हो या स्टेट पब्लिक सर्विस एग्जामिनेशन हो, हर एग्जाम में आपको ऐसे लिखने पड़ते हैं। तो ये जो टॉपिक है आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अगर आप इस पर लिखना जाओगे तो धीरे-धीरे आपके लिखने की राइटिंग स्किल भी प्रैक्टिस हो जाएगी। आप इसको लिखिएगा और कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, क्योंकि हम लोग हमेशा कमेंट पढ़ते ही आपको मेरे सारे वीडियोस में पता ही चल गया होगा। तो आप इसको आंसर आप एक काम कर सकते हो, कॉपी में लिख के उसका स्क्रीनशॉट लेके उसका फोटो लेके आप पोस्ट कर सकते हो हमारे कमेंट सेक्शन में, हमारे यूट्यूब चैनल में ऐसे डाल देना, हम उसे पढ़ लेंगे और फिर से हम आपको इसका आंसर भी देंगे कि क्या-क्या आपको लिखना चाहिए। तो चलिए आज का जो सेशन है वो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर आपको हमारा सेशन अच्छा लगे तो इसको शेयर करो, लाइक करो, सब्सक्राइब करो। Thank you. जय हिंद।